सो हेलो गाइस, दोस्तों आज के इस वीडियो में बताने वाला हूँ कि instagram को download किए बिना कैसे आप उसे अपने mobile में यूज़ कर सकते हो, कैसे instagram को download किए बिना चला सकते हो अपने mobile में। तो गाइस वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है। वीडियो को आपको बिना स्किप किए एकदम शुरू से लेकर लास्ट तक देखते रहना है, तभी आप जान सकते हो। तो गाइज़ आपको क्या करना है instagram को चलाने के लिए bina download करके। तो गाइज़ आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको अपने mobile के क्रोम ब्राउज़र को ओपन करना है। दोस्तों क्रोम ब्राउज़र का एप्लीकेशन हर किसी के mobile में होगा, तो आपको इसी एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। और क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लेने के बाद आपको यहाँ पर क्या करना है, आपको यहाँ आपको यहाँ पर सर्च करना है instagram डॉट कॉम। तो आपको यहाँ पर सर्च करना है instagram डॉट कॉम और यहाँ पर आप instagram के वेबसाइट में आ जाएंगे। तो उसके बाद गाइज आपको क्या करना है, आपको साइन अप करना है या फिर लॉगिन कर सकते हो। यदि पहले से कोई भी आपका अकाउंट है तो आपको लॉगिन के ऊपर क्लिक करके आप उसे लॉगिन कर सकते हो। यदि कोई अकाउंट नहीं है तो आपको उसे साइन अप करके आपको अकाउंट क्रिएट कर लेना है। तो मेरे पास पहले से ही अकाउंट है तो मैं उसे लॉगिन कर लेता हूँ। तो लॉगिन के ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पर हमारा अकाउंट फेसबुक से है तो मैं फेसबुक के ऊपर क्लिक कर देता हूँ। और फेसबुक के ऊपर क्लिक करने के बाद हमें यहाँ पर क्या करना होगा, हमें यहाँ पर अपना जो आईडी है और पासवर्ड है फेसबुक का, उसे हमें यहाँ पर डाल देना है। तो चलिए मैं उसे डाल देता हूँ। तो गाइज़ हमने फेसबुक का आईडी और पासवर्ड डाल दिया हूँ। उसके बाद आपको क्या करना है, आपको साइन इन के ऊपर क्लिक करना है, लॉगिन के ऊपर क्लिक करना है। और लॉगिन के ऊपर क्लिक करने के बाद गाइज़ instagram में आप लॉगिन हो जाएंगे। तो गाइज़ अभी आप देख सकते हो हम instagram में लॉगिन हो चुके हैं। तो इस प्रकार से आप भी instagram को यूज़ कर सकते हो bina download किए। तो अभी आप कुछ भी यहाँ से देख सकते हो आपका फॉलोअर कितना हुआ है। तो यहाँ से आप instagram को bina download किए इस प्रकार से आप यूज़ कर सकते हो। आशा करता हूँ गाइज़ ये वीडियो आप, आपको अच्छा लगा होगा, यूज़फुल लगा होगा। तो इस वीडियो को लाइक करना, अपने दोस्तों के साथ भी इस वीडियो को शेयर करना और चैनल पर नए हो तो गाइज़ सब्सक्राइब करके घंटे के बटन को भी दबा देना ताकि हमारे सभी वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके।